ट्रस्ट मी ब्रो नामक सोर्स का प्रयोग। दोस्तों देख लेना, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी देखने कोई नहीं आएगा। दोस्तों राम मंदिर, 370, यूसीसी आदि तो जुमले हैं। दोस्तों राफेल में घोटाला हो गया। दोस्तों कोरोना तो चीन तक ही सीमित रहेगा। दोस्तों राम मंदिर में 300 करोड़ सरकार ने दे दिए। दोस्तों विपक्ष को जेल में डाल रहे हैं। दोस्तों हमास को मत मारो यार, उनके पास गन्स बहुत कम है यार। दोस्तों 13,000 करोड़ का इलेक्टोरल बॉन्ड सबसे बड़ा स्कैम है। दोस्तों मोदी काल में भारत में गौमांस निर्यात में नंबर 1 बन रहा है। कुछ लोग इसे जर्मन शेफर्ड बुलाते हैं, जिससे मुझे घनघोर आपत्ति है। जर्मन शेफर्ड कुत्ते की वह ब्रीड है जो अत्यधिक बुद्धिमान होता है, उसकी घ्राण शक्ति अति तीव्र होती है, वह शिकारी एवं खोजी प्रवृत्ति का होता है। किसी भी प्रकार के परिणाम पर पहुंचने से पहले आकलन करके वातावरण में सुनिश्चित करता है। यह बेचारा बार बार आपको यह भी बताता है कि देश का युवा बेरोजगार है, उसका माइंड वॉश कर दिया गया। इससे मैं सहमत हूं। देश का युवा बेरोजगार इसलिए है क्योंकि उसे ध्रुव राठी में भारत का भविष्य दिखता है। देश का युवा बेरोजगार इसलिए है क्योंकि वो राठी का वीडियो देखकर अपनी बेरोजगारी पर ठप्पा तो पा जाता है, पर वो बाहर निकलकर न मुद्रा लोन ले पाता है, न कोई विचार सोचता है, न किसी उद्यम में मस्तिष्क लगाता है। उसे अपनी बेरोजगारी के दुख से अधिक इस बात से सुख मिलता है कि रवीश और राठी जैसे लोग उसे यह बता रहे हैं कि वो बेरोजगार है और मोदी इसका कारण है। ध्रुव राठी फैन बॉयज को लगता है कि किसी भी वीडियो में एक्सप्लेन्ड बाय ध्रुव राठी लिखा हुआ है तो उसे आईएसआई का मार्क मिल जाने जैसा है। वहीं उसके विरोधियों को भी यह लगता है कि किसी भी वीडियो में एक्सप्लेन्ड बाय ध्रुव राठी लिखा हुआ होना उसे आईएसआई मार्क मिल जाने जैसा ही है। You know what I mean. किसी के पास इतना समय नहीं होता कि वो इसके वीडियो पर दिखाए गए ग्राफ या इसके द्वारा छुपाए गए तथ्यों की जांच करे, क्योंकि इसके दर्शकों का मानसिक स्तर न्यून है। तो वो केवल यह देखते हैं कि राठी भाई ने हेडलाइन में एक्सप्लेन्ड बाय ध्रुव राठी लिखा है और स्क्रीन पर क्रोमा काटकर पीछे में ग्राफ लगा दिया। इन्हें लगता है कि पीठ के पीछे टेक्स्ट डाल देना और दो तीन रैंडम ग्राफ लगा देने का मतलब है कि बात तो सही कर रहा है यार राठी। और इलेक्टोरल बॉन्ड यदि एक स्कैम है तो तुम सबसे पहले 1422 करोड़ जो है लौटा दो, बात खत्म हो जाएगी, कोई भी तुम्हें कुछ भी नहीं कहेगा। तब तुम मॉरल हाई ग्राउंड ले सकते हो, कह सकते हो इलेक्टोरल बॉन्ड हमने नहीं लिया, भाजपा ने लिया, ये जो है पूरी तरह से गलत है। बहुत लोगों का आधा ही दिखता है ना, आधा ही दिखाना चाहते हैं वो। तो कटा हुआ जो है ना क्लिप और कटा हुआ डेटा ये देने का इसका है, और उसमें ये ऐसे ऐसे करके और दोस्तों ऐसे हाथ जो है घुमा घुमा के पूरा जो है वो करके आपको दिखाएगा। मतलब मुझे तो, मैं तो म्यूट करके देखता हूँ कभी कभी इसका वीडियो, मतलब मनोरंजन हो जाता है। लौंडा नाच बिहार में बहुत चलता है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे अनुरोध है कि यदि आप हमारा सहयोग करना चाहते हैं तो क्यूआर कोड के माध्यम से कर सकते हैं। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए ताकि आपको हर वीडियो समय समय से मिलते रहे।
आइए आरंभ करते हैं। क्या आपको भी लगता है कि देश में फांसीवाद आने हेतु श्वान रूपी विपक्ष का गर्भाशय संकुचन आरंभ हो गया? क्या आप भी इंची टेप लेकर नापने लगे हैं कि कितना खुला, पहले सर बाहर आ रहा है या पैर? क्या आप भी हर दिन डिक्टेटरशिप वाले वीडियो देख देख कर आसपास पूछने लगे हैं कि डिक्टेटरशिप आया या नहीं? क्या आपको भी लगने लगा है कि डिक्टेटरशिप का जन्म का सैंतीसवां सप्ताह चल रहा है? तो आपको बताना चाहता हूं कि इस वाटर ब्रेकिंग में तानाशाही तो बाद में आएगी, परंतु उससे पहले जो कचरा निकल के बाहर आ गया है उसे रवीशी आपातकाल की भयावह ठंड लग गई है और वो जम गया है। कांग्रेसियों और इंडी गठबंधन ने इस अलाय बलाय यानी अपशिष्ट को फेंकने की जगह तौलिए में लपेटकर मेरा सोना बेटा बुलाना आरंभ कर दिया है। वह सोना बेटा जिसे भी अपने पास देख रहा है उसे बाप बुलाने लगा है और कई नेता उसके वीडियो ऐसे शेयर कर रहे हैं जैसे अपने बेटे की पहली पेंटिंग हो और व्हाट्सएप ग्रुप में आपको भी दिखाना हो कि आपका बेटा रंगीन स्केच पकड़कर लियोनार्डो द विंची बनने की राह पर निकल चुका है। और इसके जो साथी होते हैं वो एक सुर में कहते हैं, you slay girl, hey you dropped something, is it your crown girl. और ये वामपंथन राजकुमारी की तरह सकुचाते हुए उसे भी यह सोचकर स्वीकार लेता है कि इसकी देह भी कम्यून की प्रॉपर्टी है। इसने सही मायनों में अपना तन और मन अपने वैचारिक पिताओं के लिए वार रखा है। हम इसके कुछ ताज़ा प्रपंचों पर तथ्य और विश्लेषण थूकते हुए चर्चा करेंगे, पर पहले थोड़ी भूमिका बांध लेते हैं। कुछ लोग इसे जर्मन शेफर्ड बुलाते हैं, जिससे मुझे घनघोर आपत्ति है। जर्मन शेफर्ड कुत्ते की वह ब्रीड है जो अत्यधिक बुद्धिमान होता है, उसकी घ्राण शक्ति अति तीव्र होती है, वह शिकारी एवं खोजी प्रवृत्ति का होता है। किसी भी प्रकार के परिणाम पर पहुंचने से पहले आकलन करके वातावरण में सुनिश्चित करता है। परंतु फोटो में दिखाए जाने वाला प्राणी ना तो बुद्धिमान है, ना उसकी खोजने की क्षमता सही है, ना ही वह सारे आकलन करके किसी भी निर्णय पर पहुंचता है। यह जीव अपने मालिकों के बिस्कुट खाकर भैंस के मांस को बीफ बताने के लिए जाना जाता है। इस जीव ने कोरोना को हाइप माना था। सबसे अधिक कोरोना मामले वाले राज्य केरल के कोरोना मॉडल पर किताब लिख चुका है और स्टैच्यू ऑफ यूनिटी पर क्रिस्टल बॉल में देखकर इसने बताया था कि इसे तो कोई देखने भी नहीं आएगा। इन उदाहरणों से एक बात तो तय हो जाती है कि ये जर्मन शेफर्ड तो छोड़िए, ये देसी कुत्ते इतनी भी बुद्धिमत्ता नहीं रखता। इसे यदि किसी प्रजाति से जोड़ना ही है तो आप इसे राहुल गांधी के दूर का चचेरा भाई कह सकते हैं, क्योंकि दोनों एक ही श्रेणी के व्यक्ति हैं। यह बेचारा बार बार आपको यह भी बताता है कि देश का युवा बेरोजगार है, उसका माइंड वॉश कर दिया गया। इससे मैं सहमत हूं। देश का युवा बेरोजगार इसलिए है क्योंकि उसे ध्रुव राठी में भारत का भविष्य दिखता है।
ध्रुव राठी फैन बॉयज को लगता है कि किसी भी वीडियो में एक्सप्लेन्ड बाय ध्रुव राठी लिखा हुआ है तो उसे आईएसआई का मार्क मिल जाने जैसा है। वहीं उसके विरोधियों को भी यह लगता है कि किसी भी वीडियो में एक्सप्लेन्ड बाय ध्रुव राठी लिखा हुआ होना उसे आईएसआई मार्क मिल जाने जैसा ही है। You know what I mean. देश का युवा बेरोजगार इसलिए है क्योंकि वो राठी का वीडियो देखकर अपनी बेरोजगारी पर ठप्पा तो पा जाता है, पर वो बाहर निकलकर न मुद्रा लोन ले पाता है, न कोई विचार सोचता है, न किसी उद्यम में मस्तिष्क लगाता है। वो केवल घर पर बैठकर इस बात की संस्तुति करता है कि वो बेरोजगार है, और रवीश कुमार भी यह मानता है कि वो बेरोजगार है। उसे अपनी बेरोजगारी के दुख से अधिक इस बात से सुख मिलता है कि रवीश और राठी जैसे लोग उसे यह बता रहे हैं कि वो बेरोजगार है और मोदी इसका कारण है। वह कभी घर से बाहर निकलकर धूप में अपना सर्टिफिकेट नहीं देखता कि उसने किस कॉलेज में पढ़ाई की, कौन सी परीक्षा दी, कब उत्तीर्ण हुआ, कौन सा उद्यम करने का प्रयास किया, कहां पैसा लगा, कौन सा परिश्रम किया। नहीं, बिल्कुल नहीं। यही सब करना था तो फिर सरकार क्यों बदला, ये उसका लॉजिक है। ऐसा युवा यही सोचता है कि चूंकि मोदी सरकार आई है तो नौकरी उसके घर पर बीएमडब्ल्यू में बैठकर आएगी और उसके गालों पर दीपक की लौ पर दिखाए गए पान से गलसेकी करेगी। अब आप सोचिए कि किसी की मानसिक क्षमता कितनी नीची होगी जिसे राहुल गांधी में भविष्य दिखता है। राठी वह प्राणी है जो आपको राहुल गांधी बेचना चाह रहा है। इससे पहले इसने केजरीवाल बेचा था, उसका एजुकेशन मॉडल बेचा था, और केजरीवाल वह व्यक्ति निकला जिसने शिक्षा और दारू मंत्रालय एक ही व्यक्ति को सौंप रखा था, जिसने मोहल्ला क्लिनिक भी खुलवाया और मोहल्ला ठेके भी। आज दोनों ही जेल में। अपराध इतना जटिल है कि बेल तक नहीं मिल पा रही। आजकल यह जीव भारत आया हुआ है और घूम घूम कर विचरण करता हुआ, बाल सहला सहला कर गंभीर और निराश एक साथ देखने की चेष्टा करते हुए मुंह बनाकर फीकी सी मुस्कान लेकर आपको यह बताने का प्रयास कर रहा है कि जिस इलेक्टोरल बॉन्ड को हर पार्टी ने कैश कराया वह घोटाला इसलिए है क्योंकि भाजपा को 47% मिल गया और बाकियों को 53। इसकी तकनीक बहुत सही है। आप इसे फैक्ट दो, यह आपके उत्तर को छुपा देगा। हिडन रिप्लाई में आप जाकर के खोज लीजिए, आपको ब्लॉक करके भाग जाएगा। फैक्ट को यह मानता ही नहीं, क्योंकि रेटोरिक और कल्पनाशीलता से इसका काम चल जाता है। इसकी तकनीक चार स्तर पे काम करती है। पहला यह है कि इसके दर्शक जो है फिक्स हैं। यह तो तय है कि बेचारे माता सरस्वती के कृपा पात्र तो बिल्कुल नहीं है। इनको आप लिख करके दे दो, आरटीआई दिखा दो, पर वो कहेंगे ध्रुव ध्रुव राठी से जलता है। दूसरा स्तर है बनाए हुए आंकड़े और गंभीर चेहरे के साथ ट्रस्ट मी ब्रो नामक सोर्स का प्रयोग। दोस्तों देख लेना, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी देखने कोई नहीं आएगा। दोस्तों राम मंदिर 370 यूसीसी आदि तो जुमले हैं। दोस्तों राफेल में घोटाला हो गया। दोस्तों कोरोना तो चीन तक ही सीमित रहेगा। दोस्तों राम मंदिर में 300 करोड़ सरकार ने दे दिए। दोस्तों विपक्ष को जेल में डाल रहे हैं। दोस्तों हमास को मत मारो यार, उनके पास गन्स बहुत कम है यार। दोस्तों 13,000 करोड़ का इलेक्टोरल बॉन्ड सबसे बड़ा स्कैम है। दोस्तों मोदी काल में भारत में गोमांस निर्यात में नंबर 1 बन रहा है। दोस्तों इसका हर एक वीडियो ऐसा ही है, आधी बातें बताएगा, आधी छुपाएगा और हर लाइन के अंत में हो रहा है, कर रहा है, होने जा रहा है, यही बोलता रहेगा। तीसरा स्तर है अर्ध सत्यों को तीव्रता से प्रस्तुत करना। आप जब तक एक बात को प्रोसेस करेंगे तब तक राठी आपको दूसरी बात बताकर तीसरी पर चर्चा करने लगा लग रहा होगा। <laughs> किसी के पास इतना समय नहीं होता कि वो इसके वीडियो पर दिखाए गए ग्राफ या इसके द्वारा छुपाए गए तथ्यों की जांच करे, क्योंकि इसके दर्शकों का मानसिक स्तर न्यून है। तो वो केवल यह देखते हैं कि राठी भाई ने हेडलाइन में एक्सप्लेन्ड बाय ध्रुव राठी लिखा है और स्क्रीन पर क्रोमा काटकर पीछे में ग्राफ लगा दिया। इन्हें लगता है कि पीठ के पीछे टेक्स्ट डाल देना और दो तीन रैंडम ग्राफ लगा देने का मतलब है कि बात तो सही कर रहा है यार राठी। चौथा स्तर है भय। यह पहले से ही विक्टिमहुड खेलते समूहों की भावनाओं पर हावी होता है। इस्लामोफोबिया बताते हुए आपको 2023 में बताएगा कि लव जिहाद झूठा है। वैसे 2013 में मैं भी यह मानता था, पर 10 वर्षों में बहुत कुछ बदल चुका है। सरकारों ने इसके ऊपर कानून बना लिए। ये कांग्रेस के समय के पढ़े हुए बेरोजगारों को बताता है कि आप 35 के हैं फिर भी आपकी नौकरी नहीं, इसका जिम्मेदार मोदी है। आपको बताएगा कि 2014 में डॉलर अड़सठ रुपये का होता था, अब तिरासी का हो गया। ये यह नहीं बताएगा कि 2004 में 40 का था और परसेंटेज वाइज किस सरकार में यह अधिक बढ़ा है। यह आपको देश पर कर्ज बताएगा, जैसे कि कल ही गोरे लोग आपका किवाड़ खटखटाकर कर्जा बटा जनसंख्या का गणित लगाकर आपसे पैसे मांगने आ जाएंगे। आपको यही व्यक्ति इसी संदर्भ में यह नहीं बताएगा कि यदि राहुल गांधी के न्याय पत्र से चले तो महालक्ष्मी योजना और बेरोजगारी भत्ता के नाम पर 26 लाख करोड़ रुपए कहां से आएंगे प्रतिवर्ष। वो कर्जा लिया जाएगा या राहुल जी आलू सोना बनाएंगे। आप भयाक्रांत रहेंगे, आपको ये रेटोरिक देकर चित्त कर देगा और आप देश में तानाशाही ढूंढने निकल जाएंगे। आपको कोई पूछेगा कहाँ है तानाशाही, तो आप ये कहेंगे तुम समझे नहीं, राठी ने ये तो बोला ही नहीं कि तानाशाही आ गई, उसने बोला लक्षण तो वैसे ही दिख रहे हैं। पहले आपको बताएगा कि तानाशाही आ गई है, फिर कहेगा कि नहीं हम उस तरफ बढ़ रहे हैं, फिर कहेगा 80% तानाशाही तो है ही, फिर कहेगा चाहे जो भी हो मैं तो प्रश्न पूछता रहूंगा सरकारों से। ये तो वही बात हो गई कि रात में सोसाइटी में चोर आए या ना आए, कुत्ता बिना बात का भौंकता रहेगा। उस सोसाइटी में हर गेट पर गार्ड है, चौकीदार पहरा भी दे रहा है, पर कुत्ता कभी तेज हवा चलने पर, कभी गिलहरी के भागने पर, कभी उसके द्वारा छेकी गई कार की छत पर दूसरे कुत्ते के बैठने पर भौंकता रहेगा। वो भौंकते भौंकते एक दिन मर जाएगा, पर आप कमरे में बैठकर यह सोच रहे होंगे सही कुत्ता यार रात भर जगा रहता है। यही ध्रुव राठी है। उसने 5 साल जो काम किया उसकी परिणति यही होती है कि भाई तानाशाही आ गई ब्रो, पर तुम्हें दिख नहीं रही है। मैं बता रहा हूं, जैसे कि मैंने तुम्हें कोरोना पे बताया, स्टैचू ऑफ यूनिटी पे बताया, राफेल, पेगासस, हिंडनबर्ग, राष्ट्रीय कर्ज से लेकर हर विषय पर बताया था, पर तुम समझ ही नहीं रहे हो।
अब हम समय सीमा को देखते हुए राठी जी के कुछ रत्नों की समीक्षा करेंगे। सबसे पहला रत्न इनका है जीडीपी और डेट का आंकड़ा। जीडीपी क्या होता है कि देश का एक तरह से आप मूल्य लगाते हैं कि कितना पैसा है, जमीन फलाना निमका जोड़ जाड़ के क्या आपका मतलब एक अगर मूल्य लगाया जाए तो कितना होगा। डेट होता है कर्जा। कर्जा आपने कितना लिया। कर्जा क्यों लेता है देश? कर्जा लेता है देश कि उसे हो सकता है कि कोई स्कीम फाइनेंस करनी हो, मेट्रो बनाना हो, एक्सप्रेसवेज बनाने हो, एयरपोर्ट्स बनाने हो, ये सब के लिए कर्जे लेते हैं। अब क्या होता है कि ध्रुव राठी ने बताया है कि भारत का राष्ट्रीय कर्ज तो भाई साहब इतना अधिक हो गया है कि अब पूछो मत। 2014 में इतना था, मोदी के टाइम में इतना अधिक हो गया है। ये डेटा है। जैसे कि मैंने आपको बोला कि ये अर्ध सत्य मारता है, मतलब आधी बात आपको बताएगा, आपको भी लगेगा हाँ यार कर्जा बढ़ गया है। अब इसको आप जोड़िए अपने आप से कि आपने अपने पुत्र के लिए या आपके पिता ने आपके लिए, आप आईआईटी जा चुके हैं और आपको जो चाहिए लोन आईआईटी आईआईएम के लिए, तो आपके पिता लोन लेते हैं तो वो कर्जा हो गया ना। अब लोन ले लिया तो वो लोन क्या इन्वेस्ट हो रहा है कहीं पे, आपके एजुकेशन में इन्वेस्ट हो रहा है, आप बाद में एक अच्छी जॉब करेंगे और उसके बाद जो वो लोन रीपे हो जाएगा और आप जॉब करते रहेंगे। तो आपने सौ रुपया लिया और आप हजार रुपया एक लाख रुपया बनाने के लिए आप उस राह पर चल चुके हैं, तो इसको गुड डेट बोला जाता है, अच्छा कर्जा। अब नेहरू जी से लेकर के मनमोहन सिंह तक सबने कर्जा लिया है। कर्जा ये लोग क्या करते हैं कांग्रेसी की, कर्जा लेते हैं और कुछ क्रिएट नहीं कर रहे हैं उससे जिससे आगे भी पैसा है। वो कर्जा लेकर के या तो हीरो बनने के चक्कर में ये फ्री ले लो वो फ्री ले लो बांट देते हैं। सड़क नहीं बनी थी, टॉयलेट नहीं बनी थी। आप सोचिए कि इस राष्ट्र के प्रधानमंत्री का सबसे पहला प्रण क्या था, भारत में हम टॉयलेट बनवाएंगे। पाकिस्तानी आपको मॉक करते हैं, अभी तक मॉक करते हैं कि तुम्हारे यहां टॉयलेट नहीं है। किसकी देन थी वो? डेट तो आप ले रहे थे तब से, आपने तो सोना गिरवी रखवा दिया था भारत का। अब जीडीपी और डेट का एक रेशियो होता है कि आपकी इकोनॉमी कितनी बढ़ रही है और आपका डेट कितना, कर्जा कितना बढ़ रहा है। उस हिसाब से देखा जाए तो भारत उस लिस्ट में बहुत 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 पीछे है, बहुत पीछे। मतलब जितने भी प्रगतिशील राष्ट्र हैं या विकसित राष्ट्र हैं उनका डेट टू जीडीपी रेशियो वो अगर हाई होता है तो उसे गलत माना जाता है, बुरा माना जाता है। भारत का संभवतः अठारह प्रतिशत है। और यूएस का डेट आपको पता है कितना है? अड़तीस ट्रिलियन डॉलर। सिंगापुर का डेट टू जीडीपी रेशियो है तीन सौ उन्नीस परसेंट, जापान का दो सौ पैंतालीस परसेंट है। फिर तो मतलब यूएस तो गर्त में चला जाएगा, जापान गर्त में चला जाएगा, सिंगापुर तो बर्बाद होना चाहिए, नहीं है ना। और ये नेशनल डेट जो है ना लंबे समय से इनका इसी लेवल पे है। तो ध्रुव राठी जो आपको बता रहा है ना वो विशुद्ध झूठ है, आधी बात वो बता रहा है। आप देखिए कि उस डेट का हो क्या रहा है। सड़कें बनी, सड़क बनने से पूछें क्या होता है, सड़क तो वहीं रहती है। सड़क बनने से ये होता है कि जो आलू एक रुपया का चल रहा था, मान लीजिए कहीं से चला आलू और दिल्ली तक उसे पहुंचना है, रास्ते में इतना जाम लग रहा है, टूटी हुई सड़कें हैं, उसके कारण वो एक दो दिन रह गया, आधा आलू सड़ जाता है। तो किसान आपको दो रुपये में बेचेगा, मार्केट आते आते वो तीन रुपये का हो जाएगा। तो जो चीज़ आप एक या डेढ़ रुपया में लेते उसका दाम तीन रुपया हो गया, तो आपको अधिक पे करना, महंगाई बढ़ती है। एक सड़क ढंग की बन जाती है ना, उससे महंगाई नीचे जाती है। बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था में न केवल मतलब ये सब्जी का उदाहरण नहीं है, अन्य में भी आप, आप सप्लाई चेन जो होता है उसके लिए factory to factory, factory to warehouse, वहाँ से लेकर के जहाँ बेचा जाता है वहाँ तक पहुँचाने के लिए आप सड़कें बनाते हैं, आप रेल के लिए फ्रेट कॉरिडोर बनाते हैं, आप मेट्रोज बनाते हैं, आप या वायु यातायात के लिए आप देखिए कि कितने पहले एयरपोर्ट से अब कितने हैं और आगे भी कनेक्टिविटी बढ़ेगी। क्यों? इन सब चीज़ों से आपकी इकोनॉमी जो है बेहतर होती है, स्मूथ होती है, हर एक चीज़ सप्लाई चेन जो है फिगर आउट हो जाता है, इंडस्ट्रियलाइजेशन का पेस जो है वो अधिक बढ़ता है। इसलिए यदि कर्जा लेकर के एक्सप्रेसवे बन रहा है तो वो कर्ज तो हम चुका देंगे टोल गेट लगा करके, लेकिन वो सड़क वहीं रहेगी। उसके बाद कर्जा चुकाने के बाद भी वो सड़क वहीं पे रहेगी और हमारा इन्फ्लेशन चेक में रहेगा, हमारी सब चीज़ जो है स्मूथ हो जाएगी। तो इस पे आपको इसने झूठ बोला। अब ये एक यहाँ पे जाकर के देखिए, मेरे पीछे जो वीडियो चल रहा है वहां पे ये आपको बता रहा है कि दोस्तों क्या आपको पता है, क्या आपको पता है कि भारत Beef Export में सबसे आगे है दोस्तों, नंबर वन है दोस्तों। और आपको ये नहीं बताएगा कि भारत जो Beef Export करता है, बीफ जो टेक्निकल टर्म है वो गौमांस नहीं है, भारत में बैन है। आरटीआई में आज नहीं, ये 2015 से नरेंद्र मोदी के ऊपर ये आरोप लगते रहे। जो भी रेड मीट भारत से जाता है उसको बीफ ही बोला जाता है। और ये आदमी गौशाला में बैठ के, इसका जो मतलब वो अंधानुकरण करने वाले होंगे ना उसके, ट्रस्ट मी ब्रो नहीं, Dhruv explained by Dhruv Rathee type के जो है देश का युवा, वो जो बेरोजगार हैं वो यही कहेंगे गूगल पे तो बीफ मतलब गोमांस दिखा रहा है, तुम अंधभक्त हो ajeet bharti, तुम कौन से भक्त हो वो देख लो भाई, भारत नहीं करता है। फिर एक आता, आता है कि चलो रॉन्ग डेफिनेशन दिया तो दिया, ध्रुव राठी जी ने कहाँ बोला है कि बीफ मतलब गौमांस, उन्होंने तो बीफ ही बोला है। तो वो जो गाय के साथ खड़ा है वो तुम्हें भैंस दिख रहा है कि वो बकरी दिख रही है, क्या दिख रहा है वो?
फिर एक कहा मॉरली घेरना चाहते हैं, ये आजकल चल रहा है, अब सब तो जुड़े हुए हैं ना। जुबैर ने कल एक ट्वीट कर दिया, बाकी भी बोल रहे हैं कि अच्छा मोदी जी सावन में बोल रहे हैं कि नॉनवेज नहीं खाना चाहिए, और जो है आप जो बीफ मांस के निर्यातक हैं उससे चंदा ले रहे हैं। यहाँ पे दो बात होती है, नरेंद्र मोदी का ये पर्सनल है बिलीफ, वो मांस नहीं खाते हैं। भारत में बहुत सारे लोग मांस खाते हैं, हिंदू भी मांस खाते हैं। सावन में मांस खा के उसको दिखाना, उसको इन द फेस करना, बीफ ईटिंग फेस्टिवल मनाना, ये गलत है। उसके ऊपर कमेंट्री की जा रही थी। ये जो तुम बोल रहे हो कि उससे लेते हैं चंदा, भाई चंदा दे रहा है, ऐसा तो है ना कि भाजपा वाले फोन करते हैं भाई तुमने चंदा नहीं, उसको हफ्ता वसूलना कहते हैं, जो कांग्रेस के टाइम में खूब होता था, अब नहीं हो रहा है। अब जिसको चंदा देना है तो चंदा दे रहे हैं। और ये मोरालिटी लेकर के नहीं, अब हमारे मतलब भाजपा में ही कई नेता ऐसे, नॉर्थ ईस्ट के नेता है, वो तो बीफ भी खाते हैं, तो क्या करें, उसको एक्सपेल कर दे पार्टी? नहीं, ये लोड जो है ना तुम हमारे ऊपर डालना चाह रहे हो क्या रे तुम हिंदू हो, तुम Beef Export में भारत नंबर, हम नहीं लेते वो लोड, वो लोड तुम लो और जो है गौशाला में जा करके और वहां से बैठ करके बताओ कि भारत जो है Beef Export में नंबर है। तो यह भी अर्धसत्य ही था। Electoral bond पे नाच रहा है पूरा, ऐसे ऐसे बाल वाल में उंगली करके, मतलब ए, ऐसे करके लगेगा ना कि आदमी मतलब उठा और उसका आइडिया, अरे यार Electoral Bond, यार ये तो देश का सबसे बड़ा घोटाला है, तेरह हजार करोड़, बारह हजार सात सौ उनहत्तर करोड़ का टोटल घोटाला है ये, अगर इसे घोटाला माना जाए तो। सुप्रीम कोर्ट ने इसे इलीगल बताया, असंवैधानिक बताया, बताया कि असंवैधानिक भी वस्तुता नहीं बताया, बताया कि आपने जो इसमें गोपनीयता रखे हुए थी कि कौन किसको दे रहा है, ये आप नहीं कर सकते, ये गलत है। वोटर्स को अधिकार है यह जानने का कि कौन सी पार्टी किससे चंदा ले। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे आ, मुझे लगता है कि अपने विशेषाधिकार का मतलब थोड़ा अतिक्रमण किया, आगे बढ़ गए वो बोलते बोलते, उनका था नहीं बोलने का, लेकिन ठीक है भाजपा उतना विरोध करती नहीं है, करने दो। अब यहाँ पे क्या है कि पहले कैश में डोनेशन जाते, पहले ओपैक था, पारदर्शिता नहीं थी, और अब Electoral Bond के माध्यम से कम से कम आपको ये पता है कि कौन सी कंपनी कितना चंदा किसको दे रही है। वाइट मनी आ रहा था तो उसको सुप्रीम कोर्ट ने एक तरह से इलीगल बताते बोला कि नहीं आपको तो ये तो बताना पड़ेगा किसने कितना लिया। ठीक, बारह हजार सात सौ उनहत्तर करोड़, और ये बोल रहा है कि चूंकि भाजपा को छह हजार करोड़ मिला तो ये स्कैम है। अब अगर ये स्कैम है और 2019 से कपिल सिब्बल, जयराम रमेश ये सब बोले जा रहे हैं लगातार कि भाई हम जो है Electoral Bond का विरोध करते, क्योंकि इनको पता था कि कौन किसे देगा। ये ऐसे ही हर उस स्कीम का विरोध करते रहे जो पहले से भाजपा या मोदी सरकार जो वो लेकर के आती है। तो वहां पे अब ये बताए, चाहे कपिल सिब्बल ही बता दे जो अब कांग्रेस में नहीं है, या फिर जयराम रमेश बता दे जो अभी तक कांग्रेस में है, अब पता नहीं कल को भाजपा में चले जाए तो आजकल पता नहीं चल रहा है। तो वो ये बताए कि 1421 करोड़ जो तुमने लिए कांग्रेस वालों ने 2019 से 23-24 तक में लिए हैं, वो क्यों नहीं लौटा देते हो? तुमने कैश क्यों करवाया? जब तुम कंफर्म थे कि ये स्कैम है तो क्यों करवाया? ध्रुव राठी आपको ये भी नहीं बताएगा, उसको इससे भी मतलब नहीं, वो खाली बोलता रहेगा कि इलेक्टोरल बॉन्ड स्कैम है जी और सुप्रीम कोर्ट ने कहा दिया इसलिए स्कैम है। अब है 2024 में ये Democracy और डिक्टेटरशिप पे लगातार लेकर के आ रहा है कि तानाशाही हो गई, तानाशाही आ रही है, तानाशाही आ जाएगी ब्रो, मैंने तो पहले ही बताया था, कोलिशन को जो है मतलब लोगों को जेल में डाला जा रहा है, ये करके रेटोरिक चल रहा है। किसी भी Democracy में यदि आप यह कह पा रहे हैं कि आपका नेता डिक्टेटर है तो that that itself prove that it is a thriving democracy. प्रजातंत्र में ही आप अपने नेता को डिक्टेटर, तानाशाह, मर्डरर जो कहना है कह सकते हैं और बचे रह सकते हैं। ऐसा तो है नहीं कि कोई ये भी कहता कि नहीं वो जर्मनी में बैठ करके बोल रहा है, अभी तो भारत आ गया, क्या उसको किसी ने पकड़ लिया? नहीं पकड़ा ना। इसका मतलब क्या है कि आप ये सब कहने को स्वतंत्र हैं, आपको कोई भी कुछ भी नहीं कहेगा। तो ये अब 2024 में पहुंचा है डिक्टेटरशिप बताने के लिए। हालांकि उस पर बहुत ज़्यादा पहले ही खंडन हो गया, उसने जो जो बातें बोली थी लोगों ने 10-10 पॉइंट के थ्रेड लिख करके बता दिए कि तुमने हर बात जो है वो झूठ बोली है, तो उस पर हम चर्चा अधिक करेंगे नहीं। इसका एक नया है, वो एक और बनर्जी है, सॉरी बनर्जी है, आकाश बनर्जी, उसके साथ बैठ करके मतलब दो उच्च स्तर के बकलोल जब बैठते हैं, और इसमें आप सोच लिए कि राहुल गांधी भी कहीं बैठा रहता तो गजब मिल बैठेंगे तीन यार, मैं तू और जो भी है राहुल गांधी, वो कुछ रिदम नहीं बैठा लेकिन उसके लिए क्षमा प्रार्थी नहीं हूँ। तीन बकलोल अगर बैठ जाएंगे यही बोलेंगे। वहां पे ये क्या बता रहा है, coalition is good for country, गठबंधन की सरकार राष्ट्र के लिए अच्छा है, जबकि इसका कहीं पे कोई उदाहरण नहीं है कि कभी भी कोलिशन ने कुछ भी अच्छा किया हो राष्ट्र के लिए। याद कीजिए आप, अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार दो बार गिरी कोलिशन के चक्कर में, एक बार तेरह दिन में, एक बार तेरह महीने में। आपको पता है कि गवर्नमेंट पे कितना बर्डन पड़ता है आम चुनाव करवाने का? आम चुनाव हुए लगातार तीन बार हुए आम चुनाव।
जनता वोट दे रही है, उसके वोट का कुछ नहीं हो रहा है, गिच पिच सरकार बन रही है, सबको अपना अपना चाहिए। एक भी एमपी है तो बोल रहा है हम सपोर्ट करेंगे, हमें मंत्री बनाओ। मंत्रालय आप कुछ ही लोगों में बांट सकते हैं, तो जो जिसका सबसे अधिक नंबर है उसके सबसे कम एक तरह से मिनिस्टर बनते हैं। ये सारी स्थिति होती है। और दूसरा यूपीए वन और टू कोलिशन का सबसे अच्छा उदाहरण है। गठबंधन के चक्कर में आपने ऐसे ऐसे लोगों को लिया और ऐसे ऐसे घोटाले किए जिससे देश आज भी उबर नहीं पाया है। टू जी स्कैम एक लाख छिहत्तर हजार करोड़, कोयला घोटाला एक लाख छियासी हजार करोड़। और इस मूर्खाधिराज को लगता है कि इलेक्टोरल बॉन्ड जो तेरह हजार करोड़ का भी नहीं है घोटाला, वो इन दोनों घोटालों से ऊपर है, सबसे बड़ा स्कैम है। आप सोचिए। फिर ये कह रहा है कि नहीं नहीं विपक्ष को जेल में डाला जा रहा है, तो भाई विपक्ष ने कुछ किया तब तो डाला जा रहा है ना। आपको केवल ये यह बताया जा रहा है लगातार कि भैया विपक्ष को जेल में डाल दिया। जैसे कि नरेंद्र मोदी एक दिन उठे बोले कि नहीं नहीं लोकसभा होने वाला है भाई डालो सबको, विपक्ष को जेल में डालो भाई जेल में डालो। ऐसा नहीं हुआ है। ममता बनर्जी फ्री है, राहुल गांधी फ्री घूम रहा है, अखिलेश फ्री घूम रहा है, मायावती फ्री घूम रहा है, स्टालिन द्वय जो है पुत्र और बाप दोनों घूम रहा है बढ़िया से, तुम्हारा सिद्धारमैया घूम रहा है, डीके शिवकुमार घूम रहा है, सारे लोग तो है, गहलोत भी जेल में नहीं है, जयराम रमेश घूम रहा है, सब फ्री है। तुम्हें कौन विपक्ष को जेल में, किसको जेल में डाल दिया? हेमंत सोरेन को। जाके देखो कि कौन सा घोटाला क्या है। और जांच के लिए जिस तरह से एक सामान्य व्यक्ति को भी यदि वह आरोपित है तो जांच के लिए उसको अंडर ट्रायल, मतलब ध्रुव राठी के हिसाब से अंडर ट्रायल होना ही नहीं चाहिए। अंडर ट्रायल हो कि पुलिस जो है लोगों के घर पे जाए कि भाई साहब आप अंडर ट्रायल चल रहे हैं, आपको एविडेंस डिस्ट्रॉय करना है कीजिए, आपके पास 170 फोन जो है जिससे शराब घोटाले के लेन देन हुए उसको आप डिस्ट्रॉय कर दिए, हम जो है कुछ नहीं करने आएंगे, आप आप घर में बैठिए जी जब तक आप पे आरोप साबित नहीं हो जाता। ये रूल नरेंद्र मोदी के ऊपर बनता है कि वो चूंकि विपक्ष के नेता जेल में जा रहे हैं इसलिए नरेंद्र मोदी संसद में एक नया रूल पास कर दे कि भाई विपक्ष को ना ना भाई हम हम तानाशाह नहीं दिखना चाहते भाई, हमें ये इन, इन इनको यार जेल से बाहर रखो यार। दोस्तों तीन बार का सिटिंग चीफ मिनिस्टर जो दिल्ली का था उसको जेल में डाल दिया दोस्तों। अबे देखो तो वो मुख्यमंत्री कर क्या रहा था, ये वो नहीं देख रहा है कि राउज एवेन्यू कोर्ट ने क्या बोला है, हाई कोर्ट ने क्या बोला है, ईडी ने किस तरह के साक्ष्य दिए हैं। और एक नेता की बात नहीं है, बार बार इनके कई नेता गए हैं। ऐसा नहीं है कि किसी के वर्ड ऑफ माउथ पे जो उसको अरेस्ट कर दिया गया है। जज मतलब कई बार कई बार मूर्खता कर चुके हैं, लेकिन इस मामले में एक के बाद एक जज जो है मूर्ख नहीं है, कोई भी इसको बेल तक देने को तैयार नहीं। क्यों?
विपक्ष को जेल में इसलिए डाला जा रहा है क्योंकि विपक्ष के कुछ नेता कुछ कांड कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। बकलोली मतलब कितना समझाते रहेगा इनके, तो ये ट्रस्ट मी ब्रो वाले सोर्स हैं। स्टैचू ऑफ यूनिटी पे इसने क्या बोला था कि भाई यहाँ पे एक मिलियन भी दोस्तों अगर आ गए तो मैं गंगा मैया में कूद के मर जाऊंगा। नहीं, ऐसा तो नहीं बोला था, मतलब इसी टाइप का कुछ की मैंने देख लिया, मैंने क्रिस्टल बॉल में देख लिया, वो बॉल किसका था और क्रिस्टल किसका था पता नहीं, लेकिन इन्होंने जो है झांक करके दोनों बॉलों में देख लिया अपने कि भैया यहाँ पे तो एक मिलियन भी नहीं आएंगे। पंद्रह हजार लोग हर दिन आते हैं वहाँ पे। एक करोड़ का आंकड़ा गया, ढाई करोड़ का गया, उससे जो है एक इकोनॉमी पूरी की पूरी थ्राइव कर रही है। स्टैचू ऑफ लिबर्टी से अधिक विजिटर्स वहाँ पे जा रहे हैं। और ऐसा भी नहीं था कि गवर्नमेंट ने अपने पैसे से बनवाया था, लोगों के दान के पैसे से लोगों ने भेजे थे, उसमें कुदाल, कल, पुर्जा, ये सब उसको पिघला करके वो बनाया गया था। और यदि सरकार का पैसा लगा भी तो सरकार को वो एक समय के बाद वापस मिल जाएगा। और ऐसा नहीं कि हवाओं से जो है वो मूर्ति जो है धीरे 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 घिस घिस के साफ हो जाएगी, अभी तो साफ होती नहीं दिखती है। केरला मॉडल पे इसने बोला था, भाई साहब केरल मॉडल मतलब सन्न रह जाएंगे आप, उसका वो वीडियो यदि आप देख लेंगे केरला मॉडल के ऊपर। क्यों? क्योंकि उस वक्त केरल जो है मतलब ये क्या करता है ना, जब कोई चीज आरंभ होने ही वाली है, जब इसको कुछ नहीं पता कि आगे क्या होने वाला नहीं, ट्रस्ट मी ब्रो, केरल ने तो भैया सॉर्ट आउट कर दिया कोरोना, अब चलने, किताब लिख दी इस आदमी ने, पहला वेव खत्म नहीं होता इसने किताब लिख दी। और केरल भारत को लीड कर रहा था, भारत में सबसे अधिक केसेज केरल में हो रहे थे। ये था केरल का मॉडल, उन्होंने किया था। कोरोना को इसने बोला कि यार ये दोस्तों फियर मॉन्गरिंग है, कोरोना एक मीडिया हाइप है। ये देखिए ग्राफ, और ये जो है चीन में ही रह जाएगा, चीन से बाहर नहीं आएगा। अब देखिए कहां कहां गया कोरोना, इस पे तो कुछ बोलने की आवश्यकता है नहीं। हमास को बोला कि दोस्तों स्पाइडरमैन में एक बात बोली कि with great power comes great responsibility. इसके भक्तों को लगा आ हा हा हा, ध्रुव राठी जी ने क्या बोल दिया, वाह वाह, with great power comes great responsibility. Hamas को इजराइल इसलिए ना पेले क्योंकि हमास के पास बंदूकें कम है, ये तकनीक है इनकी। आप सोचिए कि ये वस्तुतः क्या कह रहा है। सात अक्टूबर को हमास ने जो किया था और उसके जो वीडियो आए, बच्चों को अवन में जला रहा है, इनडिस्क्रिमिनेट फायरिंग, किसी को भी कहीं पे भी देखते हुए मार रहा है, उससे अधिक भयावह क्रूरता मैंने अपने जीवन में न देखी है न पढ़ी है।
मतलब मुगलों का रहा होगा, अब वो जो है उतना विकृत रूप से हमारे सामने आया नहीं कि क्या करते, तलवार से काट देते हो। माइक्रोवेव में बच्चों को जला देना, ये हमास है। और इसको ये बोल रहा है स्पाइडरमैन वाली तकनीक से लड़ो, जाले निकलेंगे ब्रोज। इजराइल वालों को जाले निकाल के और उसको बस उसको मारो मत, स्पाइडरमैन किसी को मारता नहीं है, वो खाली कैद करके जेल में डाल देता है। ये है राम मंदिर पे इसने प्रपंच किया कि 300 करोड़ का खर्चा हुआ सरकार की ओर से, ऐसे ऐसे करके उसने बताया था 300 करोड़ का खर्चा, तुनक तुनक तुनक। 300 करोड़ रुपये जिसकी ये बात कर रहा है वो वस्तुतः अप्रोच रोड और बाकी के जो इंफ्रास्ट्रक्चर थे उसके लिए थे। सरकार ने एक रुपया, एक रुपया दिया था राम मंदिर के निर्माण के लिए, दैट्स इट. उसके बाद जो भी पैसा है भक्तों की ओर से दिया गया है, हमारे आपके जैसे लोगों ने दिया है। और ये प्रपंच कर रहा था कि दोस्तों 300 करोड़ रुपये दे दिए गए दोस्तों, इससे क्या कॉलेज और स्कूल नहीं बन सकते थे दोस्तों? और भरतनाट्यम पूरा इसका चल रहा है उसके ऊपर। ये मैंने आपको 10 प्रपंच 10-12 जो है गिना है। अब प्रश्न यह आता है कि यार ये सक्सेसफुल क्यों नहीं हो रहा है? मतलब पैसा तो कमा ही रहा है, उसमें ये सक्सेसफुल है, इसका एजेंडा जो है क्यों नहीं पेनिट्रेट कर पा रहा है? इसके व्यूज तो भाई 40 लाख 50 लाख ऐसे ही जाते हैं, रवीश के भी उसी तरह से, अजीत अंजुम के भी हैं, तो सरकारें क्यों नहीं बदल रही हैं? यह एक प्रश्न आपके भी मन में आता होगा। ध्रुव राठी ने तो 250 करोड़ लोगों तक भेजने की बात कर दी थी, 25 करोड़ लोग तो नहीं नहीं 2.5 करोड़ लोग तो देख चुके हैं उसका, और 100-100 लोगों को वो आगे बढ़ा के दिखाएंगे क्योंकि राठी जी ने बोला है तो एक्सप्लेन्ड बाय ध्रुव राठी है तो, तो आगे बढ़ाना पड़ेगा। तो क्यों नहीं हो पा रहा है? क्योंकि ऐसे एजेंडे की आयु बहुत क्षीण होती है, बहुत छोटी आयु होती है, ये चलता नहीं, ये आपको मोबाइल में आकर के वहीं से गायब हो जाता है। This doesn't percolate to the common masses where they are going to discuss about it. No, they don't. अगर करते तो राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, ये सब इनके हाथ से नहीं जाता। और वही बात यहाँ पर भी हो रही है कि चूंकि इनका Propaganda 5 वर्ष का, वस्तुतः 10 वर्षों का काम नहीं कर रहा है, तो अब ये फिर से लेकर के वही पुरानी बातें, आपातकाल आ गया, तानाशाही हो रही है, फांसीवाद, हिंदू मुस्लिम हो रहा है, यही सब इनका चल रहा है। ये सब सक्सेसफुल नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे आपको फर्जी बातें बोल रहे हैं कि Electoral Bonds जो है सबसे बड़ा घोटाला हो गया और बीफ वाले से बताओ जो है भाजपा चंदा ले, मतलब मोरालिटी के तरफ से ये आपको जो है घेरना चाह रहे हैं कि तुम सोचो यार, बीफ निर्यातकों से, मांस वाले से भाजपा चंदा ले, क्यों नहीं लेगी?
मांस का व्यापार करना संवैधानिक अधिकार है लोगों का, वो कर रहे हैं। उनको लग रहा है कि ये पार्टी हमारे व्यापार को और भी बेहतर बनाने में सहायक होगी, तो वो उसको दे रहे हैं चंदा। क्या समस्या है किसी को? और यही यही भाजपा यदि बोल दे, जो ये जुबैर बोल रहा है ना कि सावन में बोल रहा है मांस मत खाओ और ये दिखा रहे हैं और जो है आप चंदा, यदि बोल दे नरेंद्र मोदी कि भारत में कसाई खाने बंद होने चाहिए, ये लोग सबसे पहले आकर के गला फाड़ के चिल्लाएंगे कि ये मुसलमानों के ऊपर हमला है, क्योंकि सबसे अधिक मांस के बिजनेस में मुसलमान हैं। तो भाई तुम उन मुल्लों से जाकर के पूछो कि वो क्यों भाजपा वालों को चंदा दे रहे हैं, आखिर भाजपा ऐसा क्या कर रही है उनके लिए। बात वही है कि जो धंधे को बढ़ाने में सहायक होगा, जो भी सरकार जिसकी भी नीतियां, धंधा करने वाले उसको चंदा देंगे, सामान्य सी बात है। कांग्रेस जब सत्ता में थी, उसके सत्ता में रहने के आसार अधिक थे तो उसको अधिक चंदा मिलता था, भाजपा को नहीं मिलता था। तो आपने कभी रोते हुए सुना भाजपा को कि यार हमें चंदा बहुत कम मिल रहा है? नहीं मिल रहा है, जाओ बनाओ क्यूआर कोड, डोनेट फॉर देश, ये सब कर रहे थे तो करो भाई, जाकर के मांगो। और इलेक्टोरल बॉन्ड यदि एक स्कैम है तो तुम सबसे पहले 1422 करोड़ जो है लौटा दो, बात खत्म हो जाएगी, कोई भी तुम्हें कुछ भी नहीं कहेगा। तब तुम मॉरल हाई ग्राउंड ले सकते हो, कह सकते हो इलेक्टोरल बॉन्ड हमने नहीं लिया, भाजपा ने लिया, ये जो है पूरी तरह से गलत है। तो दोस्तों ये था ध्रुव राठी के ऊपर, मैं करना नहीं चाह रहा था, लेकिन प्रपंच का साला स्तर इतना अधिक हो गया है, चुनाव का समय है, तो हमें लगातार ऐसे प्रपंचियों का प्रत्युत्तर देना ही होगा। तो आप भी, यह बहुत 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 कठिन कार्य नहीं है, जिसके भी पास कॉमन सेंस है, सामान्य बुद्धि विवेक जिसके भी पास है, ध्रुव राठी का कोई भी वीडियो यदि आप उठाएंगे उसमें से आपको हर वीडियो में 5-10 झूठ मिलेंगे ही मिलेंगे। एक बार देखिए, दोबारा उसको देखिए स्लो करके, उसके बाद वो जो डेटा कोट कर रहा है उसको जाकर के क्रॉस चेक कीजिए कि आधा तो नहीं दिखा रहा। बहुत लोगों का आधा ही दिखता है ना, आधा ही दिखाना चाहते हैं वो। तो कटा हुआ जो है ना क्लिप और कटा हुआ डेटा ये देने का इसका है, और उसमें ये ऐसे ऐसे करके और दोस्तों ऐसे हाथ जो है घुमा घुमा के पूरा जो है वो करके आपको दिखाएगा। मतलब मुझे तो, मैं तो म्यूट करके देखता हूँ कभी कभी इसका वीडियो, मतलब मनोरंजन हो जाता है। लौंडा नाच बिहार में बहुत चलता है, लौंडा नाच आपने नहीं देखा? लौंडा नाच एक इसकी अखिलेश जी और मुलायम सिंह यादव के सामने एक देखिएगा कि लौंडा, बहुत लोग पूछते हैं जुबैर है क्या, मुझे नहीं लगता जुबैर है, मतलब बहुत लोग लेकिन पूछते हैं वही। तो म्यूट करके देखिएगा, आपको लगा लौंडा नाच ही चल रहा है, उसकी भाव भंगिमाएं देख करके लगता है। आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें अवश्य बताएं। जुड़ने के लिए बहुत बहुत आभार, नमस्कार।